प्रेगनेंसी में वेट गेन आप लोगों को पता है कितना होना चाहिए, मैं कई बार बता चुकी हूँ। प्रेगनेंसी का एवरेज वेट गेन 10 से 12 किलो होता है। बट प्रॉब्लम ये आती है कि मेरा पेट क्यों नहीं दिख रहा मैडम? सब बोल रहे हैं मैं मोटी नहीं हो रही हूँ, सब कह रहे हैं मेरा पेट कम दिख रहा है, क्या बच्चा सही से नहीं बढ़ रहा है? कोई कहता है मेरा पेट इतना दिख रहा है, मैं कहता ट्विंस बच्चे हैं मेरे पेट में। तो ये सारी बातें आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि पेट कम क्यों दिखता है। बहुत सारे कारण होते हैं। ये सारी बातें आप अगर ध्यान में रखेंगे तो आपको ये टेंशन नहीं होगी कि मेरी डॉक्टर तो कह रही है कि सब कुछ ठीक है, तो भी मेरे घर वाले क्यों कह रहे हैं कि मेरा वेट गेन नहीं हो रहा, या मेरा पेट क्यों नहीं दिख रहा है, मेरा बच्चा बढ़ रहा है कि नहीं, या बच्चा घूम रहा है कि नहीं। तो ये सारे मिथ्स जो आपके दिमाग में है, इसको आज हम बस्ट करने वाले हैं। सबसे पहला कारण, आपका पेट क्यों कम दिख रहा है? अब जनरली पहले बच्चे में जो नई नई शादीशुदा लेडीज़ हैं उनका वेट कम ही होता है, धीरे धीरे हम शादी के बाद फैलते हैं, है ना, जनरली पतली होती हैं। तो जो पतली लेडीज़ हैं उनके ऑलरेडी एब्डोमिनल फैट तो है ही नहीं, ये जो पेट वाला फैट है ये है ही नहीं। तो जब आपके फैट ही नहीं है तो पाँच महीने तक तो आपका पेट दिखना ही नहीं है, क्योंकि वो जो यूट्रस है वो तीन महीने तक तो आपकी हड्डी के अंदर ही है, हड्डी से बाहर निकलता है तो भी वो इतना सा ही दिखता है। उसके बाद धीरे धीरे पाँचवें महीने के बाद, छठे महीने के बाद आपका ये नीचे वाला हिस्सा थोड़ा बल्ज करता है, क्योंकि आपका जो पेट का फैट है वो तो था ही नहीं, ठीक है। तो एक तो आप पतली बहुत है इस वजह से, एज कंपेयर टू एक लेडी जो ऑलरेडी मोटी है, जो ऑलरेडी मोटे लोग हैं उनका पेट वैसे ही भारी होता है, वो हल्का सा भी अगर उनका बम्प आएगा, हल्का सा भी बल जाएगा तो थोड़ी ज़्यादा बल्कि दिखेंगे। और आप क्योंकि बहुत पतली हैं और दूसरी चीज़ आपके मसल्स बहुत स्ट्रांग हैं, ठीक है। तो ये दो कारण होते हैं, एक तो पतली लेडीज़, ऊपर से आपकी स्ट्रॉन्ग मसल्स। ज़्यादातर जो गांव की लेडीज़ हैं मैंने देखा है उनकी मसल्स बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, क्योंकि उनका काम ऐसा होता है, काफ़ी सारा काम करती हैं, मैनुअल काम करती हैं, तो मसल्स इतनी स्ट्रॉन्ग होती हैं कि उनका छः महीने पाँच महीने तक पेट दिखता ही नहीं। स्पेशली वो लेडीज़ जो पहली बार pregnant हुई हैं, जो यंग हैं, अठारह बीस साल पे शादी हो गई, बच्चा छः महीने तक दिख ही नहीं रहा, घर वाले परेशान, तेरा पेट ही नहीं दिख रहा है। इवन जो शहर की लेडीज़ हैं पतली, वो मेरे पास आती, मैडम मेरा पेट ही नहीं दिख रहा है। तो दो कारण मान के चलो, एक तो या तो आप पतले बहुत हैं, आपके पेट पे फैट ही नहीं है, तो यूट्रस तब दिखता है जब यूट्रस खुद बल्कि हो जाता है, बड़ा हो जाता है छः महीने पे, उसके पहले आपका फैट होता है, ठीक है। शुरू के तीन महीने वैसे भी भूख नहीं लगती, उल्टियाँ होती रहती हैं, तो जो वेट गेन होना है उसकी जगह वेट लॉस होता है। आप पचपन किलो से बावन किलो पे पहुंच गए, दो तीन किलो तो आपने वेट कम कर लिया अपना उल्टियाँ कर करके, फिर वो वेट चौथे महीने से धीरे धीरे बढ़ना शुरू होता है। तो आपका फैट तो बढ़ा नहीं, आपने जो लूज़ करा आप उसी को गेन कर रहे हो, तो वो तो वेट आपका बराबर हो गया, और जो यूट्रस ग्रो कर रहा है उसके ऊपर कोई चर्बी नहीं है, आपका वेट ही नहीं है। तो पहली बात पतली लेडीज़, सेकेंडली, अगर वेट बढ़ भी रहा है तो भी आपके मसल्स बहुत स्ट्रॉन्ग है, आप काम बहुत करती हैं, एक्सरसाइज बहुत करती हैं, आप स्विमिंग बहुत करती हैं। बाहर की लेडीज जो वेस्टर्न वर्ल्ड की है उनके एब्डोमिनल मसल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं, तो उनका पेट छः महीने से पहले दिखता ही नहीं है, या दिखता भी तो ऐसे कोनिकल सा दिखता है, सिर्फ पेट ही पेट दिखता है, बाकी वो एकदम स्लिम ट्रिम होती हैं। That depends upon your genetics, आपका लाइफस्टाइल, आप क्या खा रही हैं, आपका वेट पहले कितना था, अभी आप प्रेगनेंसी के समय कितना खा पा रही हैं। कुछ लोग बहुत अच्छे से खाते हैं, शुरू के तीन महीने जिसमें वेट गेन नहीं होना चाहिए एक किलो से ज़्यादा, उनके चार पाँच किलो ऐसे ही बढ़ जाता है। तो इट ऑल डिपेंड्स कि आपकी डाइट क्या चल रही है और आपका वेट पहले कितना था। देन एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि मैं अक्सर पेशेंट्स को बोलती हूँ, लंबे पेशेंट्स और नाटे पेशेंट्स। लंबे पेशेंट्स में ये वाला हिस्सा लंबा होता है, यानी कि आपकी चेस्ट से लेके आपकी जो नीचे प्यूबिक बोन है, ये वाला हिस्सा जो हमारा टॉर्सो होता है, मिड रिफ जिसको बोलते हैं, ये लंबा होता है। तो जो लंबे लोग हैं उनका पेट कैसे दिखेगा? उनका एक सात महीने का बच्चा भी ऐसा लगता है चार महीने का पेट है। और जो छोटी ठिगनी लेडीज़ होती हैं उनका चार महीने का पेट या छः महीने का भी पेट ऐसा लगता है नौ महीने का, क्योंकि वो ठिगनी है, उनका ये वाला हिस्सा छोटा है, ये वाला हिस्सा छोटा है तो यहाँ से भी फैल जाती है, यहाँ से भी फैल जाती है। तो आपकी हाइट, आपका प्री प्रेगनेंसी वेट, आपकी डाइट, आपका लाइफस्टाइल और आपकी एब्डोमिनल मसल्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो पेशेंट टू पेशेंट डिफर करता है और आपकी खुद की प्रेगनेंसी में पहली, दूसरी, तीसरी में डिफर करेगा, क्योंकि आप हर बार अलग होंगी, आपका हर बार पहले का वेट अलग होगा, आपकी मसल्स की स्ट्रेंथ अलग होगी, आपका जो डेफिनेटली आपकी हाइट नहीं चेंज होगी, बट बाकी सारी चीज़ें आपकी चेंज होनी शुरू हो जाएंगी। और क्या रीजंस हो सकते हैं? आपका बच्चा किस पोजिशन में है, अब ये ध्यान से सुनिएगा। अब आप लोग जाके अपने पेट डेफिनेटली मिरर में देखेंगे कि मेरा पेट कैसा है। भाई अगर बच्चा उल्टा आ रहा है, यानी कि बच्चे के बम्स नीचे हैं, बच्चे का सिर ऊपर है, ठीक है, तो आपका जो नीचे वाला हिस्सा है थोड़ा ज़्यादा फैला हुआ दिखेगा, ऊपर वाला कोनिकल दिखेगा, क्योंकि बच्चे का सिर ऊपर आ गया। आपको ऐसा बॉल जैसा फील होगा, जो कि डॉक्टर कई बार आपको बताएंगे बच्चे का सिर ऊपर है। तो आपका ऊपर वाला पेट जो है, जो फैला फैला दिखता है, वो फैला हुआ नहीं दिखेगा, वो ऐसा पतला सा दिखेगा, नीचे की तरफ फैली हुई दिखेंगी, क्योंकि बच्चे ने अपना बम्स नीचे टिका दिए हैं। दूसरा एक और कारण होता है, बच्चे का जो सिर, मैंने आपको पहले भी बताया था, बच्चा पोजीशंस में होता है, बच्चे का सिर नीचे है। अब ये मान लीजिए बच्चे का पीछे वाला सिर का हिस्सा है, उसके हाथ, उसके सॉरी हाथ कह रही हूँ, उसके आंख और नाक और लिप्स इधर है, तो बच्चा ऐसे आता है नीचे, ठीक है। अगर यही बच्चा ऐसे की जगह ऐसे हो गया, यानी कि इसने अपने जो आंख नाक मुंह है वो आगे कर लिया और पीछे वाला हिस्सा जो ये वाला हिस्सा है इसका पीछे आ गया, तो आपकी जो बेली है ये आपकी अम्बिलिकस यानी कि आपकी नाभि से नीचे वाला हिस्सा हिस्सा बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा, जैसे कि आप इस फोटो में देख रहे हैं। ये हम लोग जनरली स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, उनको बताते हैं कि अगर नाभि के नीचे का हिस्सा बिल्कुल फ्लैट है, बल्ज नहीं कर रहा है, इसका मतलब बच्चे ने ऐसे पोजीशन ले ली है, ऐसे की जगह ऐसे आ रहा है वो, ठीक है। तो ये भी एक कारण है, जो इंटेलिजेंट लोग हैं जिनको समझ में आ रहा है वो शायद समझ जाएंगे कि शायद ये भी कारण हो सकता है कि मेरा पेट इतना फ्लैट क्यों दिख रहा है। और ऐसे केसेस में डिलीवरी में भी थोड़ी दिक्कत आती है। अगर नौ महीने तक बच्चे ने यही पोजीशन रखी तो आपको एक तो पेट फ्लैट दिखेगा, आपको टाइम से पहले पानी रप्चर हो सकता है, दर्द आने से पहले आपको डिलीवरी में बहुत टाइम लग सकता है, आपके डॉक्टर आपको बोल सकते हैं भाई प्रोग्रेस ही नहीं हो रहा है, हो सकता है फॉर्सेप्स डिलीवरी हो जाए, हो सकता है सिजेरियन में कन्वर्ट हो जाए। तो इस तरह के बच्चे जो कि हेड डाउन ही है, जो कि नीचे सिर है लेकिन वो टेढ़े आ रहे हैं, ऐसे की जगह ऐसे आ रहे हैं, ऐसे केस में बहुत सारी चेंजेस आते हैं। तो ये तो हो गए कुछ कॉजेज जिसमें सब कुछ नॉर्मल है, आपके डॉक्टर कह रहे हैं भाई आपकी ग्रोथ सही हो रही है, बच्चा भी सही है, आप क्यों परेशान हो रही हैं। ये सारे वो कारण है जिसमें आपको घबराने की बात नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए क्यों आपका टमी कम दिख रहा है। अब आते हैं वो कॉजेज जिसमें एक्चुअली किसी एक्शन की जरूरत है या कि यानी कि सही में कुछ पैथोलॉजी है। सबसे पहले आता है पानी की कमी। डेफिनेटली आपको भी पता होगा कि जब मेरा पेट कम दिखेगा तो मुझे लगेगा मेरी बच्चे की ग्रोथ कम है। मैं डॉक्टर से पूछूंगी, डॉक्टर या तो बोलेंगे बच्चा कमज़ोर है या फिर डॉक्टर बोलेंगे पानी की कमी है। ठीक है, पानी की कमी का ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं, इसमें पूरा वीडियो आ चुका है, पानी क्यों कम होता है, कैसे कम होता है, क्या करना चाहिए, क्या ट्रीटमेंट लेना चाहिए, पूरा वीडियो आप देखिए, ये आ चुका है। देन बच्चे की ग्रोथ, बच्चे का जो ग्रोथ है वो पानी से रिलेटेड होता है क्योंकि पानी कहीं ना कहीं बच्चे को न्यूट्रिशन देता है। ठीक है, पानी के अंदर बच्चे का यूरिन भी जाता है, बच्चा उसको स्वॉलो भी करता है, प्लासेंटा से न्यूट्रिशन मिलता है। तो जब पानी की कमी होगी तो बच्चे को डेफिनेटली ग्रोथ प्रॉब्लम्स भी होंगी। तो आईयूजीआर बच्चा और लेस लाइकर यानी कि ओलिगोहाइड्रामनियोस, ये दो मेन पैथोलॉजिक कारण हैं जिसमें कि ट्रीटमेंट की जरूरत है, जिसमें आपका पेट कम दिखेगा। ऐसे केसेस में सातवें महीने से आपको ग्रोथ स्कैन्स कराने चाहिए। आपका एएफआई यानी कि amniotic fluid index doctor measure करेंगे, बताएंगे नॉर्मल है कि नहीं। ये सारी डिटेल्स मैं आपको लेस लाइकर वाली वीडियो में यानी कि पेट की में पानी की कमी वाली वीडियो में बता चुकी हूँ कि कितना होना चाहिए, मिनिमल पॉकेट कितनी होनी चाहिए पानी की और आपको क्या करना चाहिए। देन दूसरी बात है बच्चे की ग्रोथ। अब बच्चे की ग्रोथ मल्टीफैक्टोरियल है। बच्चे की ग्रोथ इस पे भी डिपेंड करेगी आप क्या खा रही हैं। जो न्यूट्रिशनली डेफिशिएंट लोग होते हैं, जैसे रूरल पॉपुलेशन है, ज़्यादा अच्छे से खाने को नहीं मिलता है, उसमें आईयूजीआर बच्चे बड़े कॉमन हैं। या फिर जिन्होंने एंटीनेटल केयर प्रॉपरली नहीं ली। डब्ल्यू एच ओ कहता है कि एक pregnant लेडी को मिनिमम चार बार हॉस्पिटल जाना चाहिए और अगर आइडियली कोई दिखाए तो दस से बारह विजिट्स हॉस्पिटल की होनी चाहिए। और जो रेगुलरली दिखा रहे हैं उनको प्रॉपर दवाई मिल रही है, प्रॉपर न्यूट्रिशन मिल रहा है। अगर डाइटरी डेफिशिएंसी है, डाइट में प्रॉपर नहीं जा रहा तो भी आयरन कैल्शियम चल रहा है, तो उनको प्रॉब्लम्स नहीं होती। तो मेन कारण तो मैटरनल न्यूट्रिशन हुआ, यानी कि माँ कितना खा रही है, किस बैकग्राउंड से है। दूसरी चीज़, माँ को क्या बीमारियाँ हैं, अगर माँ बीमार है तो बच्चे में वो बीमारियाँ रिफ्लेक्ट करेंगी, या फिर बच्चा उसको कोई जेनेटिक प्रॉब्लम है, ऐसे बच्चे डेफिनेटली डेफिशिएंट रहते हैं ग्रोथ में, या फिर प्लासेंटल इनसफिशिएंसी जो बड़ा ही कॉमन है, बीपी हाई हो गया माँ का, माँ स्मोकिंग करती है या टोबैको खाती है या अल्कोहल ज़्यादा है, ये सारी चीज़ें बच्चे को कहीं ना कहीं ग्रोथ में प्रॉब्लम करेंगी। और ये सारी चीज़ें बड़ी ही आई थिंक बहुत ही अंडरस्टैंडेबल हैं आपके लिए कि भाई अगर मदर के न्यूट्रिशन में या मदर की बीमारी बच्चे को अफेक्ट कर रही है तो डेफिनेटली बच्चे की ग्रोथ में प्रॉब्लम आएगी। तो हम ये नहीं चाहते कि बच्चे की ग्रोथ में प्रॉब्लम आए, कोई पैथोलॉजी हो, और हम ये नहीं चाहते कि बच्चे की ग्रोथ में प्रॉब्लम आने की वजह से बच्चे की डेथ हो जाए, but that is the last cause कि आपका पेट कम क्यों दिख रहा है। और इसको मैं बिल्कुल लास्ट में इसलिए बता रही हूँ कि बहुत रेयर ऐसा होता है कि बच्चे की डेथ हो गई, आपको पता नहीं चला, बट कभी-कभी ऐसा इंटेलिजेंट लोगों के साथ भी हो जाता है कि पता ही नहीं चलता, क्योंकि बच्चा अंदर ख़त्म हो चुका है तो ऑब्वियसली पेट थोड़ा छोटा दिख रहा है, उनको पता ही नहीं चला, उनको लग रहा है बच्चा घूम रहा है, बट बच्चा एक्चुअली लाइकर में पानी के अंदर घूम रहा था, क्योंकि डेड बेबी अंदर घूम सकता है। ठीक है, इस पर हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे बिकॉज वीडियो में मैं डराने की कोशिश नहीं कर रही हूँ, बट आपको सारे कॉजेज बता रही हूँ, तो लास्ट में ये कॉज बताना भी जरूरी है कि प्रेगनेंसी खत्म हो गई, डेथ हो गई, तो प्रेगनेंसी के सिम्टम्स भी खत्म हो जाते हैं। एक और जो मेन कारण है वो है रॉन्ग डेट्स। रॉन्ग डेट्स यानी कि आपने शुरू में सोनोग्राफी नहीं कराई, 12 से 16 हफ्ते तक जो भी सोनोग्राफी होती है, शुरू के 6 हफ्ते से 16 हफ्ते तक वो सोनोग्राफी बेस्ट होती है, क्योंकि वो आपकी डेट्स एग्जैक्टली कैलकुलेट कर पाते हैं। अगर आपकी डेट गलत है तो सोनोग्राफी पकड़ पाती है। एक हफ्ते से ज़्यादा की डिस्पैरिटी आती है तो हम सोनोग्राफी को सही मानते हैं, आपकी डेट को गलत मानते हैं। 16 हफ्ते के बाद, 20 हफ्ते के बाद जो सोनोग्राफी होती है उसमें बच्चे की ग्रोथ प्रॉब्लम्स की वजह से या फिर मशीन अगर छोटी है, बच्चे की ग्रोथ ज़्यादा है, वो ठीक से पकड़ नहीं पाती, तो वो जो डेट्स आती है ना 20 हफ्ते के बाद की, वो इतनी एक्यूरेट नहीं होती। तो शुरू में अगर आपने सोनोग्राफी करा ली तो आपकी जो रॉन्ग डेट्स वाली प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी और आपके बेबी बम्प में जो डिस्पैरिटी आ रही है कि सात महीने का पेट पाँच महीने का दिख रहा है, वो समझ में आ जाएगा क्यों हो रहा है। तो अगर वीडियो समझ में आया हो, पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर जरूर करिएगा ये इन्फॉर्मेशन और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप मुझे Instagram, फेसबुक और मेरी वेबसाइट पे फॉलो करिए। मेरी वेबसाइट पे मेरा प्रोफाइल देखिए W W W dot doctor Sonal Parihar dot com, वहाँ पर आप कंसल्टेशन भी बुक कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है nine three five eight five four five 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 six. सिर्फ व्हाट्सएप करें, कॉल ना करें और मेरे से कंसल्टेशन बुक करिए, जो बहुत जल्दी हाजिर होंगे नए वीडियो के साथ।